बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बना रहे हैं पूरी, जो बहुत लजीज और बहुत आसान रेसिपी है। बिल्कुल बाज़ार वाली हलवाई जैसी पूरी सॉफ्ट सी कैसे बनाई जाती है, इसकी रेसिपी मैं आपको बताती हूँ। तो ये बहुत आसान और Complete recipe, तो हम बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें पूरी बनाने के लिए फ़ाइन आटा चाहिए। तो आधा किलो फ़ाइन आटा है, हाफ़ के जी, दो चुटकी हम डाल देंगे मीठा सोडा। दो चुटकी से ज़्यादा मीठा सोडा हमें नहीं डालना और एक टीस्पून नमक डालना है। हाफ़ के जी आटे में दो चुटकी मीठा सोडा और एक टीस्पून नमक। आप ये मेजरमेंट का ख्याल रखिएगा। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम थोड़ा थोड़ा पानी का इस्तेमाल करते हुए आटा गूंदेंगे, डो लगाएंगे। जैसे हम रोटी पकाने के लिए आटा गूंदते हैं वैसा आटा नहीं गूंदा जाएगा। इसका आटा थोड़ा अलग तरीके से गूंदा जाता है। आप देख रहे हैं आटा हाथ में लेके खोल रही हूँ मैं। इस तरीके से हम आटा गूंदेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी इस्तेमाल करते जाएंगे। तो हम थोड़ा टाइट सा डो लगाएंगे और डो टाइट डो लगाने के बाद हम बाद में गूंदते हुए इसको सॉफ्ट करेंगे। पहले हमें थोड़ा टाइट डो लगाना है, तो इसे हम समेट लेंगे सारा आटा और समेटने के बाद मैं इसे काउंटर के ऊपर रख दूंगी। जो नीचे बचा हुआ आटा है इसे भी मैं गूंद सकूं, ठीक है। तो इसमें इतनी जगह नहीं हो रही थी तो मैं इसे उठा के काउंटर के ऊपर रख दूंगी। और अब हम इसे भी गूंदेंगे। थोड़ा सा बस पानी का इस्तेमाल करेंगे और डो को हम समेट लेंगे। तो थोड़ा पानी और इस्तेमाल करेंगे, बस थोड़ा थोड़ा पानी का हमें इस्तेमाल करना होता है और एक टाइट सा डो लगा लेंगे। तो इसका डो लगाने का बहुत अलग तरीका होता है, जैसे हम रोटी पकाते हैं वैसा डो नहीं लगाते। और जो काउंटर का आटा था हम डाल देंगे बाउल में और थोड़ा पानी का इस्तेमाल करते हुए अब इसे हम गूंदते हुए सॉफ्ट करेंगे और चिकना करना है हमें आटा और सिर्फ मुक्की लगानी है, ठीक है। इस तरह हम मुक्की लगाएंगे और मुक्की तकरीबन हम दस मिनट या आठ मिनट लाजमी लगाएंगे। तो बस मुक्की लगाते हुए हम आटा गूंदेंगे और हम जब मुक्कियाँ लगा रहे हैं ना, इसमें पंच लगा रहे हैं तो ये लग, ड्राई हो जाएगा जो हमने इसमें पानी डाला था। तो दोबारा ज़रूरत पड़ेगी पानी की तो हम एक टेबल स्पून पानी का फिर इस्तेमाल करेंगे। तो बस इस तरह हम गूंदते जाएंगे। मुक्की लगाने से ये डो सॉफ्ट भी होगा और चिकना भी होगा। तो बस हमें मुक्की लगानी है और थोड़ा सा पानी और डाल देंगे, फिर से हम मुक्की लगाएंगे। तो आप Complete वीडियो देखेंगे और इस तरह सम, आ, समझ आ जाएगी आपके, तो आप बहुत आ, अच्छी पूरियाँ बना सकते हैं, बिल्कुल हलवाई जैसी जैसे मैंने बनाई थी। तो देखिए चिकना सा डो बन के ये तैयार हो गया। दस मिनट मैंने गूंदा था, सॉरी आठ मिनट मैंने भी गूंदा है, आठ मिनट हुए गूंदते हुए। तो थोड़ा और इसे हम मुक्की लगाते हैं, चिकना सा बस हमें डो करना है। अब इसे हम एक दो मिनट इस तरीके से मस लेंगे, ठीक है। चिकना डो करने के बाद थोड़ा और मज़ीद चिकना हमें ऐसे करना है। इसको ऐसे मसल मसल के दो मिनट मसल के रखा था और ये देखिए चिकना डो बन के तैयार है। कम से कम आपको आधा घंटा छोड़ना है। सर्दी है तो आप इसको एक घंटा छोड़ेंगे, गर्मी है तो आधा घंटा छोड़ेंगे। आधे घंटे बाद हम कोई ट्रे लेंगे, उसमें ऑयल या घी डाल के ग्रीस कर लेंगे। अच्छे से घी या ऑयल लगना चाहिए ट्रे में। और अब हम इसके पेड़े बनाएंगे। आपको बड़े साइज़ की पूड़ी पसंद है तो आप मेरी तरह बड़े पेड़े बनाएंगे। आप छोटी छोटी पूरी बनाना चाहते हैं, जैसे हलवाई लोग बहुत छोटियाँ पूरी बनाते हैं, तो आप छोटा पेड़ा तोड़ेंगे। और इस तरह हम चिकना सा पेड़ा कर लेंगे। हाथों को पहले ग्रीस करना है, फिर हमें पेड़ा बनाना है। तो इस तरह हम चिकना सा पेड़ा बना लेंगे। और देखिए आप ख्याल कर रखना है, आप जो सबसे पहले पेड़ा बना के रख रहे हैं ना, जब हम पूरी बेलेंगे वही पेड़ा सबसे पहले वाला उठाएंगे। तो उसको काफ़ी टाइम हो गया रख रखे हुए, काफ़ी टाइम हो जाता है, काफ़ी राइस हो गया होगा वो रखे हुए, ठीक है। तो इस तरह हम सारे पेड़े बना के रख लेंगे। तो देखिए सारे पेड़े बन के ये तैयार हो चुके हैं। अब हमें इसके ऊपर घी या ऑयल डालना है। इनको बिल्कुल ऑयल में तर करना है, बहुत ज़्यादा नहीं, बस ये अच्छे से ऑयल में हो जाए, लिपट जाए ऑयल में ये पेड़े सारे। तो अच्छे से ऑयल या घी डाल देंगे और फिर इसको थोड़ा हम ऑयल में कर लेंगे इस तरह। जहाँ ऑयल नहीं लगा वहाँ ऑयल लगा लेंगे। तो इस तरह कर लेंगे। तो ये तैयार है बेलने के लिए। तो देखिए हमें पूरी तलने के लिए बहुत हॉट ऑयल चाहिए और आप जितना ज़्यादा ऑयल लेंगे उतनी अच्छी पूरी बनेगी, लेकिन मैंने थोड़ा कम ऑयल लिया है। और अब हम पेड़ा उठा लेंगे, ठीक है। जो सबसे पहले वाला पेड़ा है वो उठाना है। तो अब हम काउंटर को ग्रीस करेंगे, अच्छे से ऑयल लगा लेंगे या घी लगा लेंगे और पेड़ा रखेंगे इसके ऊपर और हाथ से थोड़ा बड़ा करेंगे, फैलाएंगे। देखिए बड़े साइज़ का पेड़ा है तो इसको फैलाना थोड़ा ज़रूरी है, ठीक है। थोड़ा ऐसे हम बड़ा कर लेंगे हाथ से और फिर इसे हम बेलेंगे। तो देखिए हमारी गोल शेप तो बहुत मुश्किल से आएगी वो, इसलिए हम रोज़ रोज़ तो पूरियाँ बनाते नहीं हैं, तो गोल शेप के चक्कर में मत पड़िएगा आप। बस ये देखिएगा आपकी पूरी अच्छी बेलनी चाहिए एक सी, ठीक है। थोड़ी ज़ोर लगा के बेला जाता है इसे, ज़ोर लगाकर, और हाई फ्लेम में ऑयल तेज़ गर्म होना चाहिए, ठीक है। डालते के साथ ही पूरी हम पलट देंगे और इसे हम जैसे कलर आ गया फ़ौरन ले लेंगे। तो ये देखिए एक पूरी बन के तैयार है, बिल्कुल हलवाई वाली स्टाइल बनी है और आप देख सकते हैं बहुत अच्छी बनी। एक और मैं आपको बेल के दिखाती हूँ। बस हमें ग्रीस करना है बेलन भी और जो काउंटर है जहाँ बना रहे हैं वो जगह हम ग्रीस करेंगे और इसे हम बेल लेंगे। तो बस एक सी बेलनी चाहिए, किनारे कोई जगह मोटी नहीं होनी चाहिए, पूरी नहीं फूलेगी, मज़े की नहीं बनेगी। बस एक भले टेढ़ी मेढ़ी बिल जाए लेकिन एक सी बेलनी चाहिए। और होई ऑयल को बहुत तेज़ गर्म होना चाहिए। तेज़ गर्म ऑयल होगा तो पूरी ऑयल भी नहीं पिएगी ना, ऑयल में पूरी ऑयल में भरी हुई होती, ऐसा नहीं होगा। तो फ़ौरन से पलट देंगे।
तो देखिए हलवाई वाले जो होते हैं बहुत ज़्यादा ऑयल होता है उनकी कढ़ाई में, दस किलो तकरीबन ऑयल रखते हैं वो लोग, फिर ऐसे डालते हैं। तो जैसे ऑयल डालते हैं ना गरम गरम भी पूरी फूलती है। तो देखिए पूरी फूलना मेन बात नहीं है, सॉफ्ट बनना मेन बात है, ठीक है। पूरी सॉफ्ट होनी चाहिए, बिल्कुल सॉफ्ट हलवाई जैसी बननी चाहिए। और आपको क्रिस्पी पूरी पसंद है तो आटा गूंथते हुए आप ऑयल का इस्तेमाल करेंगे। मैंने ऑयल का इस्तेमाल नहीं किया था, मुझे बिल्कुल सॉफ्ट पूरी बनानी थी हलवाई जैसी। और बहुत से बहुत क्रिस्पी पूरी खाते हैं तो वो फिर आटा गूंथते हुए हमने जब डो लगाया था उसमें तीन चम्मच ऑयल डालेंगे। तो बगैर ऑयल के हमने आटा गूंना था और बिल्कुल हलवाई जैसी हमारी पूरियाँ बन रही हैं। आप भी देख रहे हैं ये बिल्कुल सॉफ्ट सी पूड़ी बनती है। तो बस आप भर के ऑयल लेंगे, तीन लीटर ऑयल लेंगे कढ़ाई में, फिर ऊपर से गरम गरम ऑयल डालेंगे तो गारंटी के साथ एक एक पूरी गुब्बारे की तरह फूल जाएगी। तो ये देखिए बहुत सॉफ्ट सी पूड़ियाँ बनी हैं और लुक भी बिल्कुल हलवाई वाला आ रहा है। जब आप इसे बनाएंगे ना और ख़ुद कहेंगे तो वाकई हलवाई जैसी पूरी बनी, दिखने में भी और जायका उनसे भी अच्छा बनता है, घर में जायका और अच्छा बनता है। तो देखिए ये इस तरह हम बना लेंगे और ये आखिरी मेरी पूरी थी, ये बन के तैयार है। तो बस अब हम आपको दिखाते हैं, ये देखिए हमारी कितनी ज़बरदस्त पूरियाँ बनी हैं और ये बिल्कुल सॉफ्ट बनी है। आप पूरी बनाएं और ऐसे फोल्ड करके देखें, ये आपकी ऐसी बिल्कुल मुड़ गई, फोल्ड हो गई तो आपने परफेक्ट तरीके से पूरी बना ली। ये होती है बनाने की महारत, ठीक है, हलवाई जैसी। और ये साग है, इसकी रेसिपी मैं इंशाल्लाह कल अपलोड करूँगी। हमने साग भी बनाया था, ये हलवा मैं अपलोड कर चुकी हूँ। बहुत मज़े का यम्मी हलवा बना हुआ है, शाइनिंग वाला हमारा। तो ये पूरी बन के तैयार है। मैं आपको ट्राई करके बताती हूँ हमारा पूरी हलवा कैसे बना है। हम तो सबसे पहले हलवा लेते हैं, फिर साग में करते हैं और ये बहुत मज़े का भी देखे बताती हूँ। यकीन जानिए बहुत मज़े का, बहुत यम्मी। आप बनाएं और इंजॉय कीजिए। अल्लाह हाफिज़।